इंदोर जिले में तरी इसतरि ये पंचायत शुनाव की प्रक्रिया आज से शुरू हो चुकी है इंदोर जिले की बात करें तो तकरीबन सोव्वार को जिला पंचायत पद मे closest राध के लिए 7 पदो के लिए वो लगातार जारी रहेगी 13 दिसंबर से 20 दिसंबर तक बीच के नामंकन की जो प्रक्रिया है उसको पूरा किया जाएगा और उसी के साथ 13 दिसंबर को चुनाव चिन आवंडित किये जाएंगे आज बात करें इंदोर जिले के प्रशाशन की तो यहाँ पर जो विवस्थाय रखी थी वो काफी अच्छी विवस्थाय थी और जो यहाँ पर फॉर्म लेने आने वाले लोग थे उनमें काफी कम लोग इंदोर के बात जरूर बताएंगे कि यह जो चुनाव होते हैं यह काफी छोटे चुनाव होते हैं लेकिन इसकी प्रकरिया काफी अलग होती है लगातार जो यहां के जनपरती निदी हैं वो इस चुनाव को इसी रूप में देखते हैं कि जो आने वाले दूसरे जो चुनाव होते हैं जो बड़े चुनाव में वो इस चुनाव की रूप रेका ही रूप रेका से तै करते हैं भले ही यह पार्टी स्तर के चुनाव नहीं होते हैं लेकिन कहीं न कहीं दोनों ही पार्टियां इस चुनाव में अपनी पूरी जी जान जोगते हैं क्योंकि अगर उनका केंडिडेट जो उनकी पार्टी से जुड़ा हुआ है वो अगर यहां पर जीतता है तो कहीना कहीं जो बड़े चुनाओं होते हैं उसका लाब उन पार्टीयों को मिलता है आला कि कहीना कहीं लगातार दोनों ही पार्टी के लोग यहां पर इस चुनाओं को लेके पूरी तयारी कर चुके ह सभी प्रकार से अपनी पूरी ताकत यहां पर कारेकरताओं की जोग चुके हैं और अब सीधे-सीधे यह जो युद है पंचाय चुनाओं की जो लड़ाई है वह अब शुरूओ चुकी है दोनों ही पाटियों के नेता कारेकरता पूरी ताकत से लगे वे हैं वहीं जिला पर्शाशन की बात करें तो जिला परशाशन ने भी पंचाय चुनाओ की पूरी तयारी कर ली हैं, पंचाय चुनाओ हर प्रकार से सम्पन कराने के लिए, हर प्रकार की कानूं विवस्था को यहाँ पर सुचारू रूप से देखा और परखा जा रहा है, क्योंकि जब यह चुनाव होते हैं तो कहीं न कहीं ऐसे सम्वेदन शील इस्थानों का चैन होता है वहाँ पर कहीं प्रकार की व्यवस्थाय जिला परशाशन को पुलिस परशाशन करना पड़ती है और उसकी पूरी तयारी जिला परशाशन कर चुका है अब लगातारी प्रक मैं ही बताएगा इन दोर से MP News के लिए धर्मेंदरियादों की रिपोर्ट MP की नफस MP का हाथ मज़्य प्रदेश की हर खबर MP News TV के साथ लगातार खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल MP News TV लेटिस्ट अपडेट्स के लिए बेल आइकन दबाना जरा भी न पूदे